Welcome back to options for tomorrow. आप सब लोग बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा होगा शायद मॉर्निंग में ऑप्शन चेन की वीडियो जो हमने की थी उसमें हमने किस तरीके से कुछ रेजिस्टेंस सपोर्ट के लेवल्स निकालने की कोशिश की थी, जिसमें हमें थोड़े से कंफ्यूजिंग नंबर्स दिख रहे थे। कंफ्यूजिंग नंबर्स की बात करें तो अगेन हम बात कर रहे हैं साइडवेज मूवमेंट की, जहां पर कॉल राइटिंग के नंबर्स और पुट राइटिंग के नंबर्स लगभग सिमिलर हमें दिखाई दिए, जिसकी वजह से क्लियर कर पाना कि ये सपोर्ट बन पाएगा या रेजिस्टेंस बन पाएगा थोड़ा सा मुश्किल पड़ रहा था। Now let's see किस तरीके से मॉर्निंग की ऑप्शन चेन वीडियो में हमने ये देखा था, और I hope आप सभी लोग ऑप्शन चेन की वीडियो सुबह की डेली देख रहे होंगे। अगर नहीं देख पा रहे हैं तो नीचे चैनल सब्सक्राइब बटन जरूर दबाइएगा, नोटिफिकेशन ऑन करिएगा, जिससे कि मॉर्निंग में 11 बजे आप daily Nifty and bank Nifty की वो खास ऑप्शन चेन के एनालिसिस वीडियो देख सकें, जिसमें हम ऑप्शन चेन को एनालाइज करके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के कुछ नंबर्स, कुछ रेंज ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं जो हमें इंट्राडे में उस पर्टिकुलर डे के लिए हेल्प करते हैं। Let's see आज की वीडियो में हमने मॉर्निंग में क्या देखा था।
की वजह से भी एक बड़ा पुट राइटिंग की तरफ लोग जा रहे होंगे कि शायद और भी मार्केट को ऊपर ले जाने की कोशिश कर रहे हो। बट फिलहाल एक नंबर अगर हम ओपन इंटरेस्ट की तरफ जाएं तो 2 लाख के आसपास ओपन इंटरेस्ट 24,400 पे दिख रहा है। तो यहाँ थोड़ा सा एक रेजिस्टेंस पॉइंट बनता हुआ नजर आ रहा है निफ्टी में, और फिलहाल तो नंबर्स लगभग टाइट नजर आ रहे हैं, तो थोड़ा सा प्राइस एक्शन को यहाँ।
तो यहाँ के देखिए आप, अगर हम ओपन इंटरेस्ट की बात कर रहे थे, जब हमने चेंज इन वाई की बात की जो पर्टिकुलरली इंट्राडे के लिए होता है, अगर आप चेंज इन वाई के सेक्शन में जाओगे तो अगर आप देखो 24,400 के नंबर्स पे किस तरीके से 1,12,000 के नंबर कॉल राइटिंग में थे और 1,05,000 के नंबर्स पुट राइटिंग में थे। 350 की भी बात कर लें अगर तो कुछ लगभग सिमिलर नंबर्स थे, मतलब नंबर्स में कोई खास बड़ा डिफरेंस नहीं था जो एक डायरेक्शन शो कर सकें। और निफ्टी में अगर हम देखें तो लगातार 400 की बात कर लूं तो मैं ये लेवल है, 400 के ऊपर गया नहीं मार्केट। 350 की बात कर लूं तो मैं ये लेवल है, 350 के नीचे कोई खास नंबर गया नहीं और एक साइडवेज मूवमेंट हमें फिलहाल दिखाई दिया। ये हमने साइडवेज मूवमेंट को ही देखते हुए येलो कलर से इसीलिए मार्क किया था कि जब नंबर्स पुट राइटिंग के और कॉल राइटिंग के सेम होते हैं तो एक साइडवेज मूवमेंट हम उसको थोड़ा सा कंसीडर करते हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग नंबर कंसीडर करते हैं, इसलिए हम उसको येलो मार्क करते हैं। अगर सपोर्ट क्लियर होता है तो हम ग्रीन से मार्क करते हैं और रेजिस्टेंस होता है तो रेड। तो फिलहाल नंबर्स कुछ खास दिखे नहीं, नंबर्स लगभग सिमिलर रहे। हालांकि यहां पर मैंने एक ट्रेड पुट में इनिशिएट किया था, सुबह की वीडियो में आपने देखा भी होगा कि वीडियो करते टाइम उस टाइम जो टारगेट लगाया हुआ था वो हिट हुआ था। अगेन छोटे से कैपिटल के साथ टू लॉट में 1288 रुपीज का प्रॉफिट है। सुबह एक ट्रेड किया था, बाद में एक बहुत छोटा सा ट्रेड था, करना नहीं चाहता था बट ठीक है, एक छोटा सा ट्रेड सिर्फ एक कुछ टेस्ट करने के लिए अगेन स्ट्रेटजी के हिसाब से एंट्री मिली थी। Strategy Bundle में जो थर्टीन स्ट्रेटजी है और थर्ड स्ट्रेटजी है, छोटे टाइम फ्रेम पे जो स्ट्रेटजीज हैं 5 मिनट्स में और 3 मिनट्स में, उसमें दो तीन स्ट्रेटजी में एक एंट्री मिली तो मैंने एक एंट्री की भी, हालांकि छोटा सा प्रॉफिट वहां बुक किया क्योंकि लॉट साइज बहुत कम था इसलिए छोटा ही प्रॉफिट 10 रुपीज के आसपास बुक किया सेकंड ट्रेड में। पहली ट्रेड में बड़ा प्रॉफिट था, उसमें बड़ी एंट्री मिली थी।
वो साइकोलॉजिकल भी थी। तो Strategy Bundle अगर आपने डाउनलोड नहीं किया तो यहाँ से कर लेना जाके। इसमें टोटल 20 स्ट्रेटजीज हैं, अलग-अलग टाइम फ्रेम पर आपको अच्छी खासी हेल्प कर सकती हैं। इस वेबसाइट का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप Strategy Bundle वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। सो now let's see कि बैंक निफ्टी में किस तरीके से मूवमेंट रहा। अगेन बैंक निफ्टी में भी हमने यहाँ येलो मार्क किया था 50,500 के लेवल पे, अगेन ऑप्शन चेन। तो ऑप्शन चेन की वीडियो मॉर्निंग में डेली देखिए, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, जिससे कि मंडे को सुबह 11 बजे ये वीडियो आपसे मिस ना हो। अब हम चलते हैं सीधे अपने वन आवर के टाइम फ्रेम पर, जहां पर फिलहाल अगेन छोटे कैंडल्स बनते हुए नजर आ रहे हैं। और इसका दूसरा रीजन जो नजर आ रहा है साफ-साफ इंडिया विक्स है। इंडिया विक्स लगातार गिरता हुआ दिख रहा है। अगर आपने देखा हो पिछले 2-3 दिन से इंडिया विक्स के लेवल्स धीरे-धीरे गिरते जा रहे हैं, जो मार्केट में एक फ्लक्चुएशन या वॉलेटाइल मार्केट को थोड़ा सा सस्टेन करने की कोशिश कर रही है, थोड़ा सा थामने की कोशिश कर रही है, धीरे-धीरे नॉर्मलाइज होने की कोशिश कर रही है मार्केट। जो पहले हाइप्स थे, सस्पेंस थे, वो धीरे-धीरे खत्म हो चुके हैं, जिसकी वजह से मूवमेंट्स भी आपको छोटे नजर आ रहे हैं। अगर आप कल देखिए तो एक एक आवर की एक एक कैंडल में बड़े-बड़े पॉइंट्स, ऑलमोस्ट डेढ़ डेढ़ सौ पॉइंट के मूवमेंट्स दिख रहे थे। बट आज अगर आप देखो तो छोटा सा आप फर्स्ट कैंडल का ही ना हमें ब्रेकआउट मिला है ना ब्रेकडाउन मिला है। टोटली क्लियरली पूरा टाइम आज मार्केट ने एक रेंज में व्यतीत किया। सो ये एक लेवल बहुत इंपॉर्टेंट है जिसका हम फिलहाल पिछले दिन से एक रेंज बना रहे थे, आज हमें इसका बढ़िया गैप अप के साथ एक ब्रेकआउट भी दिखाई दिया। तो 24,300 is an important level for Nifty for now. ऊपर 450 का लेवल है जो शायद एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करने की कोशिश करना चाह रहा है निफ्टी के लिए, और नीचे सपोर्ट 24,300। उससे नीचे अगर मार्केट हमें फर्दर कोई इसका ब्रेकडाउन देती है तो 24,200 and then 24,080 and then 23, 24,000 exactly. तो फिलहाल एक बड़े अच्छे मूव के लिए ऊपर के लिए तो फिलहाल ये लेवल तो ब्रेक होना चाहिए, जो आज फर्स्ट डे वन आवर के टाइम फ्रेम का जो एक लेवल था, अगर आप इसको चेक करो तो जो ये लेवल था ऑलमोस्ट 24,420 का, तो ये थोड़ा सा बीच में एक अवरोध पैदा कर सकता है, मीन्स रेजिस्टेंस, अगेन एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। तो ये ब्रेक हो अगर, तब फिर सिनेरियोज कुछ सस्टेन करने की कोशिश करें, तब कुछ हमें अच्छे बड़े रिजल्ट्स ऊपर की तरफ थोड़े से देखने को मिल सकते हैं। Now let's see bank Nifty on one hour के किस तरीके से बिहेव कर रहा है। अगेन बड़ा चैनल जो हम लगातार कई दिनों से देख रहे थे कुछ इस तरीके से, उसके हिसाब से जब हम मार्केट को थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करते हैं तो फिलहाल मार्केट जो मूव कर रहा है वो सपोर्ट से रेजिस्टेंस की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। क्लियरली अगर देखें किस तरीके, क्यों हम ऐसी बात कर रहे हैं, तो ये हमारे पास एक सपोर्ट पॉइंट था जहां से फिलहाल मार्केट ने एक सपोर्ट लेते हुए थोड़ा सा रेजिस्टेंस की तरफ मूवमेंट करने की थोड़ी सी ठानी। बीच में क्या रेजिस्टेंस पॉइंट्स हो सकते हैं, कहां से रिवर्सल लेने के चांसेस बन सकते हैं, वो हम प्रीवियस स्विंग्स के हिसाब से हमने जो मार्क किए हुए पॉइंट्स वो देखते हैं। 50,600, अगेन 50,700 के आसपास, यहाँ पर 51,080 के आसपास का नंबर है ये, और 50,610 के आसपास के नंबर हैं जो बीच में थोड़े से दिक्कत पैदा कर सकते हैं। सपोर्ट्स की बात करें तो नेक्स्ट सपोर्ट्स अगेन छोटे चैनल की बात करें तो इस छोटे चैनल के हिसाब से देखें तो मार्केट ने फिलहाल एक ब्रेकआउट दिया है जो यहाँ पे अभी भी अपने रेजिस्टेंस जोन में ही कंसीडर किया जाएगा। अगर इसका हमें ब्रेकआउट मिल जाता है तो फिर कुछ बड़े मूवमेंट्स ऊपर की तरफ देखने को मिले। तो फिलहाल जो छोटे बीच में एक रेंज दिखाई दे रही है, अगर हम उस रेंज को ड्रॉ करने की कोशिश करें तो क्लियरली आप ये रेंज देख सकते हो जो कि आपको क्लियर शो हो रही है किस तरीके से एक रेजिस्टेंस बैंड बनता हुआ नजर यहाँ पे आ रहा है बैंक निफ्टी के लिए। वन आवर के टाइम फ्रेम में ये एक रेजिस्टेंस बैंड बनता हुआ नजर आ रहा है। और इसके बाद क्योंकि हमें जो नंबर दिख रहे हैं वो हमें थोड़े से ऊपर दिखाई दे रहे हैं, तो पॉसिबल चांसेस हों कि मार्केट अगर इन नंबर्स को तोड़ती है, इस बैरियर को ब्रेक करती है, तो ये कुछ लेवल्स शायद हमें टच होते हुए या मूव करते हुए हमें दिखाई दें। नीचे के सपोर्ट्स के लेवल्स की बात करें तो फिलहाल यहाँ बीच में एक छोटा सा, बहुत छोटा सपोर्ट एक नंबर यहाँ पर दिख रहा है वन आवर के टाइम फ्रेम पे, और उससे नीचे एक बड़ा सपोर्ट अगर देखने की कोशिश करें बैंक निफ्टी के लिए तो अगेन ये लेवल है जो क्लियरली सपोर्ट ऑलरेडी पहले एक बड़ा सपोर्ट दिखा चुकी है और फिलहाल यहाँ पर कहीं एक सपोर्ट दिखा रही है। तो I hope ये सारे नंबर्स आप सभी लोगों को हेल्प करें। और फिलहाल देखते हैं, अ, किस तरीके से आप जो है ऑप्शंस ट्रेडिंग का जो कंप्लीट Combo Course है वो डाउनलोड कर सकते हैं। 2199 का ऑफर अभी इस पर रनिंग है। ट्रिपल नाइन में Strategy Bundle डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ऑफर के लिए रिक्वेस्ट कर रहे थे, अभी आपके पास ऑफर है। टोटल 20 स्ट्रेटजीज डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी डाउट हो, क-, कोई भी प्रॉब्लम हो तो seven zero one one two nine two nine six three इस नंबर पे व्हाट्सएप पे आप मुझे कभी भी मैसेज कर सकते हैं। एक और लर्निंग वीडियो होपफुली कल या परसों में लेकर आऊँगा, जो एक फ्री इंडिकेटर सीरीज शुरू की थी उस पर। बाकी स्ट्रेटजीज के लिए आप वेबसाइट पे जा सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। कोई भी प्रॉब्लम हो तो again seven zero one one two nine two nine six three इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में वेरी सून। Thank you.